तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं B pharmacy fourth semester micromeretics unit number 4। Okay, जहां पर पहले लेक्चर में हम देखेंगे particle size और उसका Distribution, micromeretics होता क्या है, इसके एडवांटेज क्या है, पार्टिकल को छोटा क्यों करना होता है, बड़े पार्टिकल को हम छोटा क्यों करते हैं, साथ ही साथ उनका mean particle size, number, weight, distribution, particle number, ये सब यहाँ से लेके यहाँ तक particle number तक, ये आपका पहला लेक्चर होगा। ठीक है, तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो micromeretics के अंदर आपको स्टडी करनी है particle size की, कि particle size कैसा होना चाहिए, कितना होना चाहिए, मिनिमम particle size क्या होना चाहिए, particle size की स्टडी करेंगे। साथ ही साथ हम particle size का डिटर्मिनेशन करेंगे, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस में। particle size का डिटर्मिनेशन करना, कई सारे मेथड है, ऑप्टिकल वगैरह। तो पूरे लेक्चर में आज micromeretics को कंप्लीट करेंगे, पार्टिकल को अच्छे से स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं micromeretics.
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको notes डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप Telegram से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, WhatsApp group के बारे में। आप WhatsApp group feature से जुड़िए और वहां से आप notes को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं micromeretics होता क्या है, पार्टिकल की स्टडी करना, पार्टिकल के size की, पार्टिकल के सरफेस एरिया की और पार्टिकल के वॉल्यूम की। पार्टिकल के size, सरफेस एरिया और वॉल्यूम की स्टडी करना, उसे हम कहते हैं micromeretics. तो अगर आपको दो मार्क्स में पूछा जाए कि micromeretics क्या होती है, तो micromeretics is the study of particle size, particle surface area and particle volume. Okay, particle की size को स्टडी करना, पार्टिकल के सरफेस एरिया को स्टडी करना, पार्टिकल के वॉल्यूम को स्टडी करना, उसे हम कहते हैं micromeretics. और यहाँ पर दो प्रॉपर्टीज होती है, एक होती है फंडामेंटल प्रॉपर्टी, एक होती है डिराइव्ड प्रॉपर्टी। तो जो फंडामेंटल प्रॉपर्टी होती है वो होती है size, surface area, volume. Particle का size, पार्टिकल का सरफेस एरिया, पार्टिकल का वॉल्यूम, ये सारी फंडामेंटल प्रॉपर्टीज होती है। और वहीं अगर मैं बात करूं डिराइव्ड प्रॉपर्टीज की, तो डिराइव्ड प्रॉपर्टीज में आते हैं डेंसिटी एंड पोरोसिटी। ओके, तो particle size की अगर मैं बात करूं या सरफेस एरिया की बात करूं या वॉल्यूम की बात करूं, तो this all are the fundamental properties. वहीं अगर मैं डेंसिटी और पोरोसिटी की बात करूं तो these are the derived property of the powder. तो पार्टिकल की प्रॉपर्टीज आपको यहाँ पे दे रखी है, एक है फंडामेंटल है, दूसरी डिराइव्ड प्रॉपर्टी, और यहाँ पर आपको बता रखा है कि फंडामेंटल प्रॉपर्टी में आती है size, सरफेस एरिया, वॉल्यूम, और डिराइव्ड में आती है डेंसिटी एंड पोरोसिटी। और जो पार्टिकल होता है उसकी स्टडी करना, उसे हम कहते हैं micromeretics. यहाँ तक क्लियर है आपको? अब आगे देखिए, जो particle size होता है वो इंपॉर्टेंस क्यों रखता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं particle size जितना छोटा होगा, सपोज यहाँ पर एक पार्टिकल मैंने बना दिया, ये इतना बड़ा पार्टिकल है, बाद में जब मैंने इसको तोड़ा तो ये और छोटा हो गया, तोड़ा तो और छोटा हो गया, फिर तोड़ा तो और छोटा हो गया, इतना इतने छोटे छोटे पार्टिकल यहाँ पे बन गए। फाइनली आप देख सकते हैं पहले ये हुआ, फिर ये हुआ और फाइनली ये छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट हो गया। अब अगर छोटे पार्टिकल बनेंगे तो उनका सरफेस एरिया ज्यादा होगा, छोटे पार्टिकल जो है ज्यादा एरिया में फैलेंगे तो उनका सरफेस एरिया भी ज्यादा होगा, और छोटे पार्टिकल डिसॉल्व भी अच्छे से हो जाएंगे, घुल भी अच्छे से जाएंगे, मिक्स भी अच्छे से हो जाएंगे। यहाँ पर अगर मैं इसको मिक्स करूंगा तो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो स्मॉल पार्टिकल का सरफेस एरिया भी ज्यादा होता है और स्मॉल पार्टिकल डिसॉल्व भी अच्छे से हो जाते हैं। तो देखो इंपॉर्टेंस क्या है कि particle size छोटा करने से हमें फायदा क्या है। सबसे पहला तो सरफेस एरिया ज्यादा, अगर सरफेस एरिया ज्यादा होता है ना तो जो हमारी ड्रग है, पार्टिकल मतलब पाउडर, और पाउडर क्या है, ड्रग है, तो जो भी हमारी ड्रग है अगर उसको हम छोटा करेंगे तो उसका सरफेस एरिया ज्यादा होगा, और सरफेस एरिया ज्यादा होने से एब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है। हमारे टारगेट साइट पर एब्जॉर्प्शन अच्छा होगा तो फिर हमें जल्दी आराम मिलेगा। तो सरफेस एरिया ज्यादा होने से एब्जॉर्प्शन ज्यादा होता है, और सरफेस एरिया ज्यादा कब होता है, जब particle size को हम छोटा कर दें। तो जब particle size को हम छोटा करते हैं सरफेस एरिया बढ़ता है, और जितना ज्यादा सरफेस एरिया उतना अच्छा एब्जॉर्प्शन और उतना जल्दी इफेक्ट, उतना अच्छा इफेक्ट। क्लियर है आपको? तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंस दे रखी है, सबसे पहला दे रखा है, देखिए सबसे पहला दे रखा है आपको ड्रग रिलीज एंड डिसोल्यूशन। जैसा कि मैंने आपको कहा ड्रग रिलीज भी आसानी से हो जाएगी और डिसॉल्व भी आसानी से हो जाएगी। तो डिपेंड करता है रूट क्या है, या तो आप मुंह के थ्रू टैबलेट ले रहे हो, ठीक है, या फिर आपकी वेंस में मैं इंजेक्शन लगा रहा हूं। तो अगर मैं इंट्रावेनस देता हूं, मतलब मैं डायरेक्ट ही वेंस में लगाता हूं, नसों में अगर मैं इंजेक्शन लगा देता हूं, तो उसमें क्या होता है, जो भी हमारी ड्रग होती है वो इंजेक्शन के थ्रू सीधा ब्लड सर्कुलेशन में आ जाती है। तो रूट पे भी डिपेंड करता है, ओरल रूट मान लो या फिर आप मान लो इंट्रावेनस। तो जो इंट्रावेनस होता है वो फास्ट होता है, क्योंकि यहाँ पर हम इंजेक्शन के थ्रू सीधा ब्लड में सप्लाई दे देते हैं पाउडर की, ठीक है। और ओरल रूट जो होता है वो पहले स्टमक में जाएगा, फिर वहां से डिसॉल्व होएगा, फिर वो ब्लड सर्कुलेशन में जाएगा। तो ओरल रूट में टाइम लगता है और इंट्रावेनस जो है फटाफट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या अफेक्ट कर रहा है, particle size अफेक्ट कर रहा है, क्योंकि मान लो रूट की अगर मैं बात करूं तो दो तरह से मैंने बताया, हालांकि कई तरह से होते हैं, पर मैं आपको दो तरह से एग्जांपल लेके चल रहा हूं, ओरल और इंट्रावेनस, ठीक है। और अगर particle size छोटा होगा तभी इंट्रावेनस हम देख सकते हैं, क्योंकि ये जो हमारा इंजेक्शन है उसकी जो नीडल होती है आगे, उसमें बहुत छोटे पार्टिकल ही पास हो सकते हैं। नीडल कितनी सी होती है इंजेक्शन की, बहुत छोटी होती है। अब इंजेक्शन की नीडल से पास हो जाए वो पार्टिकल और हमारी वेंस में आ जाए, इतने छोटे पार्टिकल होने चाहिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है particle size भी अफेक्ट करता है, क्योंकि particle size तो छोटे होने चाहिए।
ठीक है। फिर अगर पार्टिकल जो है रिलीज हुआ तो उसका क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, और जैसे ही एब्जॉर्ब हुआ, जैसे ही साइट ऑफ एक्शन पे जाके ड्रग एब्जॉर्ब हुआ, अब क्या होगा, ड्रग का एक्शन होगा। तो सबसे पहले रूट देखो आप किस रूट से देनी है, फिर क्या particle size है, एब्जॉर्प्शन, जैसे ही आपने ड्रग दी उसका क्या होता है, एब्जॉर्प्शन, और एब्जॉर्प्शन होने के बाद ड्रग क्या लेता है, अपना एक्शन लेता है। जैसे अगर आपने पेन किलर ली है तो दर्द सही हो जाएगा, एंटी इन्फ्लामेटरी ली है तो इन्फ्लामेशन कम हो जाएगा, एंटीपायरेटिक ली है तो बुखार कम हो जाएगा, ठीक है। अब देखो physical stability, particle size affect. अब फिजिकल स्टेबिलिटी भी अफेक्ट करते हैं particle size कैसे। एक होता है सस्पेंशन, एक होता है इमल्शन। अब मैं आपको सस्पेंशन का एग्जांपल देके समझाता हूँ। मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी बना रखी है, वो मैं इस प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा। होता क्या है कि जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं ना सस्पेंशन में, सस्पेंशन में एक तो सॉलिड पार्टिकल होते हैं जो मैंने ब्लू कलर से दिखा दिया, और एक होते हैं लिक्विड पार्टिकल जो मैं ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब होता क्या है इसमें, ये जो ब्लू पार्टिकल सॉलिड पार्टिकल होते हैं ये नीचे जाके डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाते हैं, और जैसे जैसे ये डिपॉजिट हो जाते हैं तो यहाँ पर क्या बन जाता है, एक तरह से केक फॉर्मेशन हो जाता है, ड्रग सारी नीचे आ जाती है। और ये हो क्यों रहा है, क्योंकि particle size आपके या तो थोड़े बड़े हैं या थोड़े अजीब से शेप के हैं, एक यूनिफॉर्मिटी नहीं है उसमें। तो पार्टिकल अगर बड़े होंगे, एक बात बताओ, पार्टिकल का size अगर बड़ा होगा तो उनका वेट भी ज्यादा होगा, जो जितना बड़ा उसका उतना ही ज्यादा वजन, तो जितना ज्यादा उसका वेट वो जल्दी जल्दी नीचे आके गिरेगा। यहाँ पर अगर पार्टिकल है तो जिसका वजन ज्यादा वो सबसे पहले नीचे आएगा, ठीक है, और अगर हल्के पार्टिकल होंगे तो वो नीचे ही नहीं आएंगे। तो यहाँ पर particle size भी बहुत मैटर करता है फिजिकल स्टेबिलिटी में। तो particle size छोटा होना चाहिए, लाइट इन वेट मतलब वजन में हल्का होना चाहिए, तभी वो ऊपर अटकेगा, ऊपर रुका रहेगा यहाँ पर सस्पेंशन में, ताकि डोज यूनिफॉर्मिटी बनी रहे। जब भी हम यहाँ से अगर हम एक ढक्कन लेते हैं सिरप का, तो उसमें ड्रग भी आए और सॉल्वेंट भी आए, दोनों आए, सिर्फ सॉल्वेंट सॉल्वेंट ना आ जाए, इसलिए ड्रग के जो पार्टिकल है वो ऊपर ही रहने चाहिए, नीचे आके डिपॉजिट नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर ये फिजिकल स्टेबिलिटी से ये मतलब है। अब चलिए डोज यूनिफॉर्मिटी में, तो मैंने आपको बता दिया डोज यूनिफॉर्मिटी बनी रहनी चाहिए। उसके लिए क्या होता है कि सॉलिड पार्टिकल ऊपर ही रहने चाहिए, नीचे आके डिपॉजिट हो गए तो डोज यूनिफॉर्मिटी नहीं बनेगी। तो पार्टिकल ऊपर रहने चाहिए, और पार्टिकल ऊपर तभी रहते हैं जब आपके पार्टिकल हल्के हों और पार्टिकल की size छोटी हो। अब देखो यहाँ पे आपको पार्टिकल्स दे रखे हैं, तो देखो मैंने आपको यहाँ पर एग्जाम्पल से समझा रखा है। यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ एवरेज particle size, और एवरेज particle size के लिए मैंने जो है पार्टिकल्स लिए हैं। यहाँ पर आप देखिए पांच माइक्रोमीटर के size का पार्टिकल है, छह माइक्रोमीटर का है, सात माइक्रोमीटर का है, और उनकी डायमीटर्स यहाँ पे दे रखे हैं टेन, ट्वेल्व, एट।
साथ ही साथ फिर मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया कि पाँच माइक्रोमीटर के दस डायमीटर के पार्टिकल है तो फिफ्टी। इस तरह से मैंने अजम्पशन लिया है कि पाँच माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, छह माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, सात माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, तो टोटल पार्टिकल का नंबर हो गया एटीन। और उसके डायमीटर भी मैंने एज्यूम ही किए हैं, कुछ भी मैंने लिया है एक एग्जांपल रफ आइडिया आपको देने के लिए। तो फाइनली मैंने क्या किया है, एन इंटू डी मतलब five into ten fifty, six into twelve seventy two and seven into eight fifty six. तो यहाँ पर अगर मैं टोटल देखूं तो इन सब का टोटल होता है वन सेवेंटी एट और इन सब का टोटल होता है एटीन। ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, ये तो मैंने एक एजम्पशन ले लिया कि हाँ चलो पांच माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, छह माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, सात माइक्रोमीटर के पार्टिकल है, जिनकी डायमीटर भी मैंने एज्यूम कर ली। अब यहाँ पर मेरे को निकालना है एवरेज particle size और उसको हम निकालते हैं sigma N D upon sigma N से। जैसा कि आप देख सकते हैं सिग्मा एन डी क्या है, आप यहाँ पर देखिए जो एन डी है वो है वन सेवेंटी एट। यहाँ पर आप देखिए एन डी कितना दे रखा है, वन सेवेंटी एट दे रखा है आपको, और साथ में जो एन है वो आपको दे रखा है एटीन। तो one seventy eight upon eighteen, sigma N D upon sigma N one seventy eight upon eighteen. तो यहाँ पर जो भी वैल्यू आएगी वो हमारी होगी एवरेज particle size. तो इस तरह से एवरेज particle size निकालते हैं। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि पार्टिकल की size क्या है, पांच माइक्रोमीटर, छह माइक्रोमीटर, सात माइक्रोमीटर, फिर उनकी डायमीटर हमें पता होनी चाहिए, तो हम मल्टीप्लाई करके एन डी निकाल लेते हैं। ओके, फिर फॉर्मूले में पुट करते हैं। फॉर्मूला होता है sigma N D upon sigma N. तो एन डी है वन सेवेंटी एट और एन है एटीन, तो वन सेवेंटी एट अपॉन एटीन जो भी आता है वो होता है हमारा एवरेज particle size. ओके, अब यहाँ पर सरफेस एरिया कैसे निकालें हम, तो सरफेस एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है पाई डी स्क्वायर। तो पाई की वैल्यू रखो और डायमीटर जो भी आ रहा है रखो और निकालो। अब यहाँ पर आपको वॉल्यूम पूछा है तो वॉल्यूम कैसे निकालोगे, pi D cube upon six. तो आप सब कुछ निकाल सकते हो। सबसे पहले आपने एवरेज particle size निकाला, आप यहाँ पे देख सकते हैं sigma N D upon sigma N से। उसके बाद आपने सरफेस एरिया निकाला, फिर उसके बाद आपने वॉल्यूम निकाला पार्टिकल का, पार्टिकल वॉल्यूम। तो पार्टिकल वॉल्यूम के लिए आपने फॉर्मूला पुट किया pi D cube upon six. Surface area के लिए होता है पाई डी स्क्वायर, और यहाँ पर एवरेज particle size क्या होता है, sigma N D upon sigma N. इस तरह से आपको कोई भी एक एग्जाम्पल बना देना है, वैल्यू रटनी नहीं है, सिर्फ आपको बता देना है कि आपके particle size क्या है, उनकी डायमीटर क्या है, और दोनों को मल्टीप्लाई करके एन डी निकाल लेना, फिर सिग्मा एन डी और फिर एन, दोनों को डिवाइड करके जो भी आंसर आता है वो होगा आपका एवरेज particle size. ओके, तो इस तरह से आप average particle size, surface area और पार्टिकल की वॉल्यूम को मेजर कर सकते हो।